18 साल बाद राहु बदलेगा घर, महापरिवर्तन का समय 180 दिन रहेगा मकर राशि वालों के लिए। मित्रों नमस्कार, मैं मयंक त्रिपाठी nav gyan jyotish चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता हूं। मित्रों, राहु देव वर्तमान में जब मैं यह वीडियो बना रहा हूं, रेवती नक्षत्र में गोचर कर रहे हैं, जो कि बुध देवता का नक्षत्र है, यानी कि अपने परम मित्र के नक्षत्र में गोचर कर रहे हैं। और आने वाले 8 जुलाई से शनि देवता के नक्षत्र उत्तरा भाद्रपद में गोचर करने लगेंगे और शनि देव गुरु के नक्षत्र में उस समय गोचर कर रहे होंगे पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र में। यानी कि राहु का जो प्रभाव है वो शनिवत होने वाला है और शनि प्रभाव देंगे गुरु के अनुसार, क्योंकि गुरु के नक्षत्र में ये गोचर कर रहे हैं, अपनी मूल त्रिकोण राशि में गोचर कर रहे हैं। मकर राशि वालों पर इसका क्या शुभ और अशुभ प्रभाव पड़ेगा, इसकी मैं जानकारी देने का प्रयास करूंगा। और राहु का जो गोचर है वो उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र में पूरा वर्ष रहेगा, लगभग 180 दिन तक का समय मकर राशि वालों के लिए कैसा रहेगा उसकी जानकारी मैं देने का प्रयास करूंगा। सबसे पहली चीज़ आप ये जान लीजिए, तीसरे भाव में राहु जब भी बैठता है बहुत बढ़िया फल देता है। उसका कारण सीधा है कि जब तीसरा भाव होता है हमारे संघर्ष का, स्ट्रगल का, यह जब संघर्ष का भाव कमज़ोर करते हैं राहु, तो चौथा भाव जो कि हमारे सुख समृद्धि का होता है, वैभव का होता है, लग्जरस लाइफ का होता है, मकान, गाड़ी, वाहन, बंगला आदि का होता है, माँ के सुख का होता है, जमीन जायदाद का होता है, खेती बाड़ी का होता है, प्रॉपर्टी का होता है, यह भाव ऑटोमेटिक बढ़ जाता है जब तीसरा भाव कमज़ोर पड़ता है। राहु आपके कुंडली में तीसरे भाव में गोचर कर रहे हैं और शनि के नक्षत्र में रहेंगे। शनि ऑलरेडी धन भाव पर बैठे हैं और उधर गुरुदेव बृहस्पति बेशक अकारक आपके कुंडली में होते हैं, लेकिन गुरु के नक्षत्र में है राहु और गुरु देवता पंचम भाव में विराजमान रहने वाले हैं। यानी कि आने वाले समय में राहु की, गुरु की और शनि की कृपा तीनों ग्रह मिल करके मकर राशि वालों को आगे बढ़ाने में सहायक सिद्ध होंगे। जो व्यक्ति खेतीबाड़ी का काम करते हैं, किसानी का काम करते हैं, उनके लिए बेनिफिशियल रिजल्ट मिलने के द्वार खुल जाएंगे। प्रॉपर्टी डीलिंग का काम करने वालों के लिए, कंस्ट्रक्शन का काम करने वालों के लिए शानदार समय शुरू हो जाएगा। जो लोग राजनीति के क्षेत्र में जुड़े हैं उनको बढ़िया फायदा मिलने लगेगा। जिन लोगों के संतान नहीं है उनको संतान प्राप्ति होने के शुभ समाचार मिलते हुए नजर आएंगे। और अगर संतान से संबंधित वैचारिक मतभेद हैं, किसी भी प्रकार की आपकी और आपके संतान के बीच में दूरी बनी हुई है, वह दूरी समाप्त होगी। प्रेमी जोड़ों को अपने प्रेम में बढ़िया सफलता मिलेगी, लेकिन ध्यान रखिएगा विद्यार्थियों के लिए थोड़ा संघर्षपूर्ण स्थिति बनी रहेगी, क्योंकि बुद्धि पर गुरु का बैठना द्वादशेश होकर के तृतीयेश होकर के कहीं ना कहीं शिक्षा में बाधा उत्पन्न करता है और बुद्धि को भटकाने का काम करता है। तो अगर आप विद्यार्थी हैं तो आपके लिए तो भैया शुभ एक ही काम रहेगा कि ओम शुम शुक्राय नमः इस मंत्र का रेगुलरिटी से 108 बार जप करें, यदि बुद्धि में भटकाव अनुभव हो तो। अदरवाइज राहु की कृपा से एक तरफ आपकी सुख सुविधाएं बढ़ने वाली हैं तो दूसरी तरफ गुरु की कृपा से आपके इच्छाओं की पूर्ति होने वाली है, आमदनी बढ़ने वाली है, देश विदेश से लाभ मिलने वाला है, देश विदेश जाने वालों के मार्ग खुलते हुए नजर आएंगे। उधर भाग्य आपका जबरदस्त तरीके से राहु की और गुरु की दोनों की कृपा से बढ़ने वाला है, क्योंकि भाग्य भाव पे राहु का सप्तम होना भाग्य भाव से और गुरु की पंचम दृष्टि पड़ना कहीं ना कहीं भाग्य को प्रचंड रूप से बढ़ाने का काम करेगा। इस समय जबरदस्त तरीके से दैवी कृपा आपको बनते हुए नजर आएगी। आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी बन जाएगी। जिन कामों में व्यवधान उत्पन्न हो रहा है वह व्यवधान धीरे धीरे समाप्त होता हुआ दिखाई पड़ेगा। मकर वालों के लिए आने वाला समय बहुत ही सुंदर रहने वाला है, इसका आप लाभ उठा सकते हो। व्यक्तित्व आपका बढ़िया रहने वाला है, कहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कोई नया काम कारोबार यदि आप शुरू करना चाहते हो तो शुरू कर सकते हो, क्योंकि इसमें आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रिजल्ट मिलते हुए दिखाई पड़ेंगे। ओवरऑल अगर एक लाइन में कहें तो प्रेम में सफलता, विद्यार्थियों को लाभ, इंपोर्ट एक्सपोर्ट से लाभ, जमीन जायदाद से संबंधित लाभ, आमदनी आपकी बढ़ जाना, बुद्धि में विद्यार्थियों के भटकाव आना, लेकिन प्रेमी जोड़ों के लिए बुद्धि में सकारात्मकता रहना, इस प्रकार के योग नजर आ रहे हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा, उपाय थोड़ा आप जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि गुरुदेव बृहस्पति की जो नौवीं दृष्टि है वो थोड़ा गड़बड़ कर रही है, आपके लग्न पे जाएगी तो कहीं ना कहीं यहाँ पर भी कन्फ्यूजन की स्थिति उत्पन्न करेगी। कोई यदि आप दिक्कत अनुभव कर, करते हैं तो आपको एक काम करना है, कोई काम करिएगा, अपने माता श्री से एक बार परामर्श करके आप काम करिएगा, बहुत बढ़िया लाभ मिलेगा। और दूसरी चीज़, समय निकाल करके अपने लग्नेश शनि देव के निमित्त सरसों के तेल का दीपक प्रत्येक शनिवार को सूर्यास्त के बाद जा करके शनि मंदिर में जला करके आना है। इससे और भी ज़्यादा बेनिफिशियल रिजल्ट मिलते हुए दिखाई पड़ेंगे।
समय की चाल बहुत अच्छी है, उपाय करिए और अपनी सुख समृद्धि को और भी ज़्यादा बढ़ा लीजिए। कल मिलेंगे वीडियो में। अपने इष्ट देवता का नाम लिखना और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। नमस्कार।